आप सभी प्रिय दर्शकों का स्वागत है। बात करेंगे बोरोसिल रिन्यूएबल्स के बारे में। बहुत बढ़िया क्वार्टर थ्री रिजल्ट दिखाए हैं और यहां से ये स्टॉक और भी तेजी से ऊपर उठेगा क्योंकि इनके एक्सपेंशन प्लान बहुत जबरदस्त हैं। नई ऑर्डर बुक के बारे में बताएंगे और साथ-साथ में टेक्निकल व्यू से बताएंगे क्या होंगे लेवल्स एवरेज करने के लिए और साथ-साथ में फ्रेश एंट्री के। आइए चलकर शुरुआत करते हैं। सबसे पहले अगर हम रेवेन्यू की बात करें, क्वार्टर थ्री में 168 करोड़ का रेवेन्यू आया है, जो कि पिछले साल से पिछले साल सेम क्वार्टर में 140 करोड़ का रेवेन्यू था। तो यहां से अच्छी वृद्धि हुई है, करीब करीब 20% का रेवेन्यू इंक्रीज हुआ है। प्रॉफिट लॉस की बात करें तो प्रॉफिट 45 करोड़ का हुआ है कंपेयर टू 10 करोड़ के, जो कि एक लाजवाब प्रॉफिट दिया है। 333% का रिटर्न देना एक ईयर ऑन ईयर में प्रॉफिटेबिलिटी में बहुत बढ़िया काम है। देखिए इनके एक्सपेंशन प्लान बहुत ही एग्रेसिव चल रहे हैं, आगे डिमांड बढ़ती जा रही है तो इनको अपने प्रोडक्ट्स को भी उसी रेट पर बढ़ाना है। यहां पर बोरोसिल रिन्यूएबल ने टारगेट रखा है 2.5 गीगावाट की अपनी कैपेसिटी को एक्सपेंड करने के लिए, और जब वो अचीव हो जाएगा तो उसके ऊपर 2.5 गीगावाट और करेंगे, तो 5 गीगावाट की इनकी क्षमता होनी चाहिए पर ईयर कैपेसिटी प्रोड्यूस करने के लिए। तो इस खबर के चलते हुए यहां पर scientific wave, consumption wave product सारे के सारे बना रहे हैं। Existing product capacity to expand to 2.5 और उसके बाद में आगे चलकर equivalent another 2.5 more for glass products. तो इनोवेशन कर रहे हैं, जैसा आपको पता ही है, न्यू क्वालिटी प्रोडक्ट उन्होंने ऑफर किए हैं। सेलेंस जो कि anti glare solar suitable for PV installation है, एयरपोर्ट के पास में ये हाई एफिशिएंट सोलर ग्लास को इंस्टॉल कर रहे हैं। बोरोसिल रिन्यूएबल, आइए जरा चलकर टेक्निकल व्यू देखते हैं अभी स्टॉक का। आज का भाव काफी वाइल्ड स्विंग रहा है। आज देखिए 715 का हाई गया था और 629 का लो गया है, तो काफी वॉल्यूम के साथ आज ये इसने ट्रेड किया है। पिछले तीन महीने के एवरेज वॉल्यूम को देखा जाए तो उससे तीन गुना वॉल्यूम बढ़ रहा है। यहां पर लोअर लेवल पर लग रहा है, जैसे हमने बताया है 640 के आसपास बहुत स्ट्रॉन्ग सपोर्ट है इसका, और जैसे ही नीचे गया उससे ऊपर बढ़ना शुरू हो गया इसका आज का दिन। यहां पर बुलिंजर बैंड के बाहर निकल गया था तो बैंड के अंदर आया है, बैंड के मीन तक गया और यहां से काफी अच्छा बाउंस बैक दिखाया। कभी भी खरीदें तो बैंड के आसपास ही खरीदिएगा। अगर वीकली चार्ट पर देखें तो काफी अच्छा मोमेंटम दिखाया। देखिए इसने दो तीन महीने के अंदर तीन सौ रुपए से बढ़कर छह सौ रुपए हो गया है, तो ऑलमोस्ट डबल पैसा हो चुका है इसका यहां पर, और काफी ग्रोथ दिखाई है फिनोमिनल। देखिए ये यहां पर था सत्ताईस रुपए का, सत्ताईस रुपए का स्टॉक बढ़कर छह सौ सत्तर रुपए तक हो गया है, जो कि एक फिनोमिनल ग्रोथ है। जब ये हमारा फॉल हुआ था तो काफी हमने इसको रिकमेंड किया था, ये one of the greatest renewable energy sector का स्टॉक रहेगा और वही हुआ, वैल्यू बाय है। इसको अपने पोर्टफोलियो में जरूर रखिएगा। क्या होंगे बाइंग लेवल, क्या होंगे शॉर्ट टर्म के टारगेट, अगर आपको किसी स्पेसिफिक स्टॉक के बारे में जानना है तो हमारे paid members बन सकते हैं। फिफ्टी नाइन रुपीज के चार्जेस पर आपको सारी डिटेल मिलेगी। अपना समय देने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। आपके लिए चार वीडियो प्रस्तुत हैं, प्लीज कंसल्ट फाइनेंशियल एडवाइजर। जय हिंद, जय भारत, बाय गाइस।